जय हिंद। साइंस कॉमर्स, आप देख सकते हैं जैक का साइंस कॉमर्स का जो इकोनॉमिक्स पेपर था उसका एग्जाम आज हुआ था। इस पर मैंने एक वीडियो कुछ देर पहले बनाया था, उसे यूट्यूब पर अपलोड किया है मैंने। उसमें केवल ऑब्जेक्टिव के बारे में फोकस किया था, ऑब्जेक्टिव के बारे में बताया था कि किसका क्या आंसर होगा। इस वीडियो में मैं ऑब्जेक्टिव पर फिर से बात करूंगा और सब्जेक्टिव पर भी बात करूंगा, पूरे डिटेल में जाऊंगा ऑब्जेक्टिव का और सब्जेक्टिव का, और इसके पीछे कारण क्या है कि बच्चे समझ सके। आने वाले वर्षों में फिर से इस पेपर की जरूरत होगी। 2024 में जो क्वेश्चन पूछा है इससे रिलेटेड क्वेश्चन या इसके आधार पर और क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है आने वाले वर्षों में, तो ऐसे वीडियो से उस, ऐसे विद्यार्थियों को फायदा होता है। और एक अभी आप लोग जान ही रहे हैं कि 17 तारीख को, 17 फरवरी को भी एक पेपर होने वाला है इकोनॉमिक्स का, आर्ट्स के स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो जो आर्ट्स के विद्यार्थी हैं वो भी देखेंगे, ध्यान देंगे कि देखिए चूंकि क्वेश्चन का थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया है, थोड़ा सा पूछने का जो स्टाइल है उसमें थोड़ा सा परिवर्तन लाया है। पहले बहुत ही सिंपल टाइप से क्वेश्चन पूछता था, इस बार क्या किया गया है पूरा डिटेल में जाकर के, डीप में जाकर के, यानी कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछा है। अगर आपको थ्योरी नहीं समझ में आ रही है, थ्योरी आप नहीं समझे हैं अच्छा से, डीप नॉलेज नहीं रखते हैं, तो ऑब्जेक्टिव भी आपका अच्छा से सॉल्व नहीं होगा। इस प्रकार का प्रश्न इस बार पूछा है, इसलिए उम्मीद करूंगा कि अब आप लोग थोड़ा सा इसको डिटेल में जाकर के पढ़ने की कोशिश कीजिएगा और ऊपर ऊपर चलने से कोई फायदा नहीं है। तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखिए ऑब्जेक्टिव में जो पहला क्वेश्चन है, कहता व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत कौन आता है। तो एक से रिलेटेड जो चीज होता है वो व्यष्टि के अंतर्गत आता है, जो सबों से रिलेटेड होता है वो समष्टि के अंतर्गत आता है। तो आपका ए ऑप्शन, बी ऑप्शन और सी ऑप्शन ये समष्टि अर्थशास्त्र का है, ठीक है। डी ऑप्शन जो कह रहा है उपभोक्ता संतुलन, यानी एक उपभोक्ता के बारे में कह रहा है। बेरोजगारी एक की समस्या नहीं है, ये सबकी समस्या है। सामान्य कीमत स्तर में सारे वस्तुओं की कीमत आ जाती है और मुद्रा की पूर्ति यानी पूरे देश में मुद्रा की पूर्ति की बात हो रही है, इसलिए ये तीनों समष्टि अर्थशास्त्र के चर हैं, ठीक है ना। ये मैक्रो इकोनॉमिक्स के वेरिएबल हैं ये तीनों, लेकिन ये उपभोक्ता संतुलन जो है ये माइक्रो इकोनॉमिक्स का वेरिएबल है, यानी व्यष्टि अर्थशास्त्र का। इसके अलावा उपभोक्ता संतुलन हो सकता है, फर्म संतुलन हो सकता है, एक उपभोक्ता, एक बाजार, एक उद्योग, एक फर्म, सारे किसमें आते हैं, व्यष्टि में। तो इसलिए इसका आंसर हम क्या मारे हुए हैं, उपभोक्ता का संतुलन, क्योंकि एक वीडियो मैंने पहले बनाया था इसलिए वहां पर टिक मारा था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू में आप देख सकते हैं हिंदी में ही आ जाते हैं। कहता है वस्तु की मात्रा के सापेक्ष कुल उपयोगिता में परिवर्तन। भाई वस्तु की मात्रा देखिए, मान लेते हैं क्यू आपका एक है और यहाँ टोटल यूटिलिटी यानी आपको मान लेते हैं कि यहाँ पर दस मिल रहा है, और दूसरी इकाई, दो इकाई से टोटल यूटिलिटी हो गई अट्ठारह मान लेते हैं, तीन इकाई से टोटल यूटिलिटी हो गई सपोज चौबीस। तो कह रहा है यहाँ पर कुल उपयोगिता में परिवर्तन की दर, तो देखो कुल उपयोगिता में परिवर्तन की दर, दर जो होगा वही एम यू होगा, ठीक है ना। यानी शुरू में दस है, जैसे मान लेते हैं ये जीरो है, अगर एक भी वस्तु का उपभोग नहीं करेंगे तो कुल उपयोगिता जीरो रहेगी। एक वस्तु का उपभोग किए तो कुल उपयोगिता जीरो से कितनी हो गई दस। फिर एक और इकाई का उपभोग किए तो कुल उपयोगिता दस से कितनी हो गई अट्ठारह, यानी कितनी बढ़ी आठ, ये छह। तो ये कुल उपयोगिता में जो परिवर्तन हो रहा है वही क्या कहलाता है, सीमांत उपयोगिता। इसलिए इसका आंसर हुआ सीमांत उपयोगिता। अब देखिए जो आर्ट्स के स्टूडेंट हैं, सत्रह को जो एग्जाम होगा उससे हो सकता है कि आपको घुमा करके क्वेश्चन पूछे कि सीमांत उपयोगिता का योग क्या होता है। सीमांत उपयोगिता का योग, भाई सीमांत उपयोगिता को जोड़िएगा तो क्या निकल जाएगा, कुल उपयोगिता निकल जाएगा। यानी कुल उपयोगिता का परिभाषा पूछे तो सीमांत उपयोगिता का योग लिख देना है, सीमांत उपयोगिता का योग कुल उपयोगिता होता है। और यदि सीमांत उपयोगिता का परिभाषा पूछे, केवल पूछे सीमांत उपयोगिता क्या है, तो ये वाला पूरा आंसर हो जाएगा। यानी वस्तु की मात्रा के सापेक्ष कुल उपयोगिता में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं, यहाँ क्या की जगह कर देंगे सीमांत उपयोगिता। क्लियर। तो क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा करके पूछ सकता है और बहुत अच्छा लगा क्वेश्चन, मुझे तो संतुष्टि है क्वेश्चन से। क्यों? क्योंकि ये वही विद्यार्थी सॉल्व कर पाएगा जो डीप में जाकर के पढ़ा है। ये मॉडल सेट गैस पेपर में जाकर के सौ दो सौ ऑब्जेक्टिव कर लेने से आपका अब ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, अगर ऐसा ही क्वेश्चन पूछा तो। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर जो थ्री है, ये क्वेश्चन बड़ा है। जो क्वेश्चन नंबर थ्री है ना, ये क्वेश्चन नंबर थ्री इंग्लिश में उधर है, तो ये बड़ा है। उदासीनता वक्र क्या है, इसी को कहते हैं इंडिफरेंस कर्व, शॉर्ट में कहते हैं आईसी। क्या कहते हैं, आईसी। तो इसके बारे में कुछ दिया है, थोड़ा सा इसको जैसे कंपटीशन में क्वेश्चन पूछता है उस ढंग से इसको पूछने का कोशिश किया है। तो इसमें क्या सही हो सकता है, उदासीनता वक्र से रिलेटेड चीज दिया है, इसमें से कौन सही हो सकता है वो देखिए, कौन गलत हो सकता है उसको भी देखिएगा। पहला दिया है उपभोक्ता का अधिमान एकदिष्ट होता है, यानी मोनोटोनिक होता है, यानी कि उपभोक्ता अधिक से अधिक वस्तुओं को पसंद करता है। जैसे मानते हैं एक प्लेट में एक वस्तु दो है, दूसरा वस्तु चार है, एक प्लेट में ये भी चार है, ये भी चार है, और एक प्लेट में मान लेते हैं ये छः है और ये चार है। तो अब देखिए कि सबसे ज्यादा किसमें है, इसमें ज्यादा है, और इसमें सबसे कम है। तो एकदिष्ट अधिमान का मतलब हुआ जो अधिक पसंद करे, तो अधिक पसंद किसको करेगा, इसको करेगा। आपको भी अगर मान लेते इसमें जैसे दो पीस और चार पीस दो आइटम है, एक एक्स और वाई, ये छः पीस है, और ये एक्स और वाई मिला करके आठ पीस है, ये एक्स और वाई मिला करके दस पीस है, तो आप यही प्लेट को लेंगे ना। अगर ऐसा करते हैं तो इसका मतलब आपका अधिमान जो है एकदिष्ट है, मोनोटोनिक प्रीफरेंस है। दूसरा में कहता है उदासीनता वक्र मूल बिंदु के अवतल होता है, यानी कनकेव। भाई कनकेव नहीं होता, हम आपको बताए थे कि इंडिफरेंस कर्व जो होता है वो ऐसा होता है, ठीक है, ये है आईसी। क्यों होता है डिटेल में नहीं बात कर पाएंगे क्योंकि ज़्यादा समय लगेगा। तो ऐसा होता है, ऐसा हुआ तो ये क्या हुआ, कॉन्वेक्स, ये क्या हुआ, कॉन्वेक्स हुआ, ठीक है ना, यानी कि उत्तल हुआ, ये अवतल नहीं होता, क्या होता है, उत्तल होता है, ठीक है। तो ये वाला गलत है, ये गलत है, ये नहीं होगा, ठीक है, ये गलत है, अवतल नहीं होकर के क्या होता है, कॉन्वेक्स होता है। और तीसरा पॉइंट है उदासीनता मानचित्र में मूल बिंदु की दूरी पर अवस्थित उदासीनता वक्र अपेक्षाकृत अधिक उपयोगिता के स्तर का माप करता है। देखिए जो इंडिफरेंस कर्व था, एक ऐसा इंडिफरेंस कर्व है, एक और इंडिफरेंस कर्व है, एक और इंडिफरेंस कर्व है, यूटिलिटी का नोट्स भी देख लीजिएगा। तो ये मूल बिंदु है, तो इससे ज्यादा संतुष्टि इसमें मिलेगा, इससे ज्यादा संतुष्टि इसमें मिलेगा, ये आई सी वन, ये आई सी टू और ये आई सी थ्री। तो आई सी थ्री से सबसे ज्यादा संतुष्टि मिलेगी क्योंकि ये मूल बिंदु से सबसे ज्यादा दूर है। ऐसे भी देखिए ये यहाँ पर इतनी मात्रा मिलेगी वाई की और इतनी मात्रा मिलेगी यहाँ पर एक्स का, इसके हिसाब से, और इसके हिसाब से ये मात्रा इतनी वाई का और ये मात्रा इतनी, तो ज्यादा मात्रा तो इसमें मिल रहा है ना, ठीक है। तो ये जो कह रहा है कि अधिक संतुष्टि के स्तर को व्यक्त करता है, तो ये सही है, ठीक है। फिर कहता है संतुलन की अवस्था में उदासीनता वक्र की ढाल कीमतों के अनुपात के बराबर होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो उदासीनता वक्र की ढाल जो है वो कीमत अनुपात के बराबर होता है। तो कीमत अनुपात को लिखते हैं पी एक्स बटे पी वाई, ठीक है। और जो ढाल ये उदासीनता वक्र का जो है उसको लिखेंगे M R S X Y, तो ये बराबर होता है, यानी उदासीनता वक्र की ढाल कीमत के अनुपात के क्या होता है, बराबर होता है। तो ये सही है। इसका मतलब है कि केवल दो गलत है, ऑप्शन दो गलत है, सही एक है, सही तीन है और सही चार है। तो देखेंगे किस में दिया हुआ ये, देखिए डी में, तो ये सही आपका आंसर होगा, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार में।
क्वेश्चन नंबर चार में क्या कह रहा है, एक घटिया वस्तु के लिए मांग वक्र की ढाल होती है। आप याद कीजिए, घटिया वस्तु, सामान्य वस्तु में जो ढाल होगा ऋणात्मक होगा, समझ गए, जैसे दूध, दही, मांस, मछली। लेकिन जो घटिया वस्तु होता है, जैसे मोटा कपड़ा, मोटा अनाज, तो उसमें क्या होता है कि कीमत बढ़ता है तो उसका मांग भी बढ़ता है, समझ गए, कीमत बढ़ता है तो मांग भी बढ़ता है, यानी कि उसमें जो मांग वक्र होगा उसका ढाल धनात्मक होगा। क्लियर। ये जो होगा, यदि वस्तु सामान्य होता तो, सामान्य वस्तु होता तो उसमें आपका क्या चलता है, ऋणात्मक, जिसमें कि मांग का नियम भी लागू होता है। मांग का नियम किसमें लागू होता है, सामान्य वस्तु में, समझ गए। घटिया वस्तु तो मांग के नियम का अपवाद हो गया, यानी उसमें कीमत बढ़ता है तो मांग भी बढ़ता है, धनात्मक होगा। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। कहता है उपभोक्ता की आय बढ़ने से किस प्रकार की वस्तु की मांग कम हो जाती है। तो उपभोक्ता की आय बढ़ेगी तो किस प्रकार की वस्तु की मांग बढ़ जाएगी, कम हो जाएगी। तो जो सामान्य वस्तु है, जैसे दूध सामान्य वस्तु है, तो दूध का मांग आप सोचिए कि अगर आपकी आय बढ़ जाएगी तो इसका मांग बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, बढ़ेगा। तो सामान्य वस्तु में आय बढ़ता है तो मांग भी बढ़ता है। जो घटिया वस्तु होता है उसमें आय बढ़ने से मांग घट जाता है, और जो घटिया वस्तु है उसी को हम कहते हैं गिफिन वस्तु। एक वीडियो मेरा है गिफिन्स का पैराडॉक्स, आप देख सकते हैं उसमें जो घटिया वस्तु है उसी को क्या कहते हैं, गिफिन वस्तु। तो घटिया वस्तु में आय बढ़ता है तो मांग घटता है, लेकिन सामान्य वस्तु होगा तो उसमें आय बढ़ेगा तो मांग भी बढ़ेगा, लेकिन घटिया वस्तु में आय बढ़ेगा तो मांग घटेगा। ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक चीज और, ये सारे वस्तु जो है, ठीक है ना, जीवन रक्षक वस्तु जो है, इसमें हमको लगता है कि आपका आय बढ़े या घटे हम विशेष प्रभाव नहीं पड़ेगा। डिटेल इस पर बात नहीं करते क्योंकि टाइम ज्यादा लगेगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छह कहता है निम्नलिखित में से प्रतियोगी वस्तु का एक संयोग। प्रतियोगी वस्तु जो होता है ना उसी को कहते हैं एक तरह से प्रतिस्थापन वस्तु। ठीक है, क्या कहते हैं, प्रतिस्थापन वस्तु। तो जो प्रतिस्थापन वस्तु होता है वही प्रतियोगी वस्तु होता है, उसी में कंपटीशन होता है। तो इसका आंसर होगा कंबल और रजाई। इसके अलावा चाय और कॉफी रहता तो वो होता है। और ये जो है कार, पेट्रोल, कलम, स्याही, ब्रेड और बटर, ये पूरक वस्तु है। ये तीनों क्या है, पूरक वस्तु है। तो एक प्रतिस्थापन वस्तु पढ़ना होता है, एक पूरक वस्तु पढ़ना होता है। तो पूरक वस्तु में ये तीनों है, प्रतिस्थापन वस्तु में ये वाला है। ठीक है, कंबल और रजाई। क्वेश्चन नंबर सेवन में आते हैं।
निम्नलिखित में से किस वक्र का आकार यू जैसा होता है? तो इसका आंसर होगा सीमांत लागत। बच्चा प्रयास किया है, जो एमसी होता है वो भी यू आकार का होता है, एसी भी यू आकार का होता है, एबीसी भी क्या होता है, यू आकार का ऐसे होता है। ठीक है, ये तीनों वक्र। तो यहाँ पर तो खाली दिया है सीमांत लागत, इसलिए सीमांत लागत इसका सही आंसर होगा। और ये जो होता है ना, ये उल्टा यू होगा ऐसे, ठीक है, कुल लागत तो नीचे से ऊपर जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन में है, जब सीमांत लागत औसत लागत से अधिक होती है, यानी MC greater than AC। बहुत अच्छा इसमें देखने का ये बच्चा प्रयास किया है बनाने का। यहाँ पर भी देखिए, हम बनाते हैं फिर से फ्रेश। ये होता है एसी और एमसी एसी को नीचे से काटता है, वो भी मिनिमम पॉइंट पर। तो ये एरिया में जो है आपका एमसी जो है एसी से छोटा है, एमसी एसी से छोटा है, ठीक है। यहाँ पर एमसी इक्वल टू एसी है और इस एरिया में एमसी आपका एसी से बड़ा है, तो इस एरिया में एमसी एसी से बड़ा है। और यही पूछ रहा है कि जब एमसी सीमांत लागत औसत लागत से अधिक हो, यानी एमसी एसी से अधिक हो, तो वहां पर कौन सही होगा? औसत लागत घटती है? नहीं, घट तो नहीं रही, एसी तो बढ़ रही है। सीमांत लागत घटती है? नहीं, सीमांत लागत भी बढ़ रही है। औसत लागत बढ़ती है? हाँ, देखिए ये जो एसी है ना, यही औसत लागत है, तो ये बढ़ रही है, इसलिए इसका आंसर होगा सी। यानी एमसी और एसी का रिलेशन आप जान रहे हैं तो आपका ये क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए, कहता किसी वस्तु की कीमत में पांच प्रतिशत की वृद्धि करने पर पूर्ति की मात्रा पांच प्रतिशत बढ़ जाती है। तो आप लोग ईएस का फॉर्मूला जाने थे, एक फॉर्मूला लिखते हैं डेल्टा क्यू बटे delta P into P by Q, इस पर बनाते हैं, और एक फॉर्मूला लिखते हैं ईएस बराबर पूर्ति में प्रतिशत परिवर्तन, पूर्ति में प्रतिशत परिवर्तन और बटे कीमत में प्रतिशत परिवर्तन। क्या यही फॉर्मूला है ना, पूर्ति में प्रतिशत परिवर्तन बटे कीमत में प्रतिशत परिवर्तन। तो पूर्ति में कितना परिवर्तन हो रहा है, पांच परसेंट लिख दीजिए। कीमत में कितना परिवर्तन हो रहा है, तो ये भी पांच परसेंट, तो कट के क्या आएगा, वन आएगा। तो वन जब आता है यानी इकाई लोचदार होगा, एक से अधिक आता तो अधिक लोचदार होता है, क्या एक से कम आता तो कम लोचदार होता है। तो ये तो आप जान ही रहे हैं, इसलिए इसका आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखा जाए, कहता है यदि सरकार के द्वारा वस्तु के उत्पादन पर इकाई कर लगती हो, क्या कह रहा है? इकाई कर लगती हो। भाई टैक्स लग रहा है, आप कोई वस्तु बनाते हो, पाँच रुपया आपको पहले से खर्चा था और आप छह रुपया में बेच रहे थे या सात रुपया में बेच रहे थे, दो रुपया प्रॉफिट हो गया। अब अगर एक रुपया और टैक्स लगा दिया जाए तो आपका खर्चा ही छह रुपया हो जाएगा। तो खर्चा जब ज्यादा हो जाएगा और फिर बेचना साथ ही होगा तो आपका प्रॉफिट घट गया ना। और जब प्रॉफिट घट जाएगा तो पूर्ति आप ज्यादा कर पाइएगा, कोई फायदा नहीं, पूर्ति कम करना पड़ेगा, यानी पूर्ति कम हो जाती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए, कह रहा है जब एक फर्म की पूर्ति वक्र कीमत अक्ष के समानांतर हो। हम लोग बताए थे आपको, हम आपको बताए थे कि एक ये एक्स एक्सिस हुआ और एक वाई एक्सिस हुआ, इस पर हम कीमत को दिखाते हैं, एक्स पर हम मात्रा को दिखाएँ, चाहे पूर्ति की मात्रा हो या मांग की मात्रा हो। तो यहाँ का क्या कह रहा है कि पूर्ति वक्र कीमत अक्ष के समानांतर है, यानी कि किसके अक्ष के हैं, वाई के। किसके हैं, वाई के। तो वाई के अक्ष के समानांतर है, यानी कि पूर्ति आपका वक्र ऐसा है। तो ऐसी स्थिति में मानते हैं ये कीमत पी है तो पूर्ति क्यू होगा, कीमत बढ़ भी जाएगा, P1 भी हो जाएगा तो पूर्ति वही रहेगा ना, कीमत घट के P2 भी हो जाएगा तो पूर्ति क्या रहेगा, वही रहेगा ना। यानी कीमत में परिवर्तन का जब कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा पूर्ति पर तो पूर्ति क्या होगा, पूर्णतः बेलोचदार होगा। और यदि यही रहता आपका एक्स के पैरेलल यानी मात्रा के पैरेलल चलता, तब फिर आपका ई एस क्या हो जाता बताइए, तब क्या होता है, ये हो जाता आपका इन्फिनिटी यानी पूर्णतः लोचदार, यानी ये वाला ऑप्शन हो जाता। लेकिन यहाँ पर कीमत के पैरेलल है, वाई एक्सिस के पैरेलल है, तो ये क्या होगा, पूर्णतः बेलोचदार, यानी कि ई एस बराबर जीरो। आइए पूर्णतः लोचदार का मतलब हुआ ई एस बराबर इन्फिनिटी, तो ये तब होगा जब वाई के पैरेलल होगा, यानी मात्रा के पैरेलल। अब क्वेश्चन कर रहा है तेरह में कि अन्य बातें समान रहने पर साधन की कीमत बढ़ने से संतुलन कीमत पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो भाई पहले ये देखो कि मांग वक्र ऐसा होता है, ठीक है, पूर्ति वक्र ऐसा होता है, जहाँ पर एक दूसरे को काटा जाता है वो संतुलन बिंदु हुआ और उसके सामने ये संतुलन कीमत होगा, ये संतुलन मात्रा होगा, क्योंकि इस पर हम कीमत को दिखाते हैं वाई एक्सिस पर और एक्स एक्सिस पर हम मात्रा को दिखाते हैं। क्लियर। अब कह रहा है साधन की कीमत यानी लेबर हुआ, कच्चा माल हुआ या टैक्स भी जो अभी बात हुई थी, ये सब बढ़ जाएगा तो कॉस्ट बढ़ेगा, और कॉस्ट बढ़ेगा तो हम पूर्ति को बढ़ा पाएंगे नहीं, पूर्ति हमारा घट जाएगा, यानी बाईं ओर हमारा खिसक जाएगा। अब ये नया पूर्ति वक्र कहां पर काटा, काटा है, मांग वक्र को यहां पर काटा है, ये नया संतुलन बिंदु हुआ और इसके सामने ये नई संतुलन कीमत हुई। तो संतुलन कीमत बढ़ा कि घटा बताइए? ये तो पी से पी वन हो गया ना, बढ़ गया ना, इसलिए इसका आंसर ये हुआ। संतुलन कीमत क्या होगी, बढ़ेगी। ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, केवल आंसर टिक लगाने से काम नहीं चलेगा, आपको समझना होगा, समझ गए। यही आप देखिएगा इधर बाईं ओर खिसकता तो फिर कीमत घट जाती, लेकिन यहां पर बाईं ओर कब खिसकेगी पूर्ति वक्र, जब साधन की कीमत में कमी आएगी, समझ गए। तो साधन की कीमत में कमी आएगी तो पूर्ति बढ़ जाएगा, यानी दाईं ओर खिसक जाएगा। ऐसी स्थिति में मात्रा बढ़ेगी और कीमत क्या होगी, घटेगी। एकदम डीप में जाकर के समझने की कोशिश कीजिएगा। अब क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, ये चौदह नंबर क्वेश्चन है। इसमें कहता है बाजार में फर्मों का निर्बाध प्रवेश और बहिर्गमन। पहले तो किस बाजार में होता है, तो ये पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में होता है। कौन बाजार में होता है, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में, ठीक है। तो कीमत किसके बराबर होगा, तो एक चीज देखिएगा, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में पहले तो मांग वक्र ऐसा होता है, समझ गए, और ये हो गया आपका पूर्ति वक्र। यहां पर मांग और पूर्ति एक दूसरे को काट रहा है, इसलिए संतुलन कीमत होगा, ये संतुलन मात्रा होगी। इसी को आगे एक्सटेंड कीजिएगा, समझ गए, तो ये तो कौन लाइन हुआ, प्राइस लाइन हुआ। और जो प्राइस लाइन होता है ना, वही आपका ए आर होता है, यानी ए आर बराबर पी, ठीक है। और संयोग से पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में एम आर भी यही होता है, सेम होता है, ठीक है। अब क्या है कि यहीं पर आपका, आपका एम सी तो ऐसा भी हो सकता है, मान लेते हैं संयोग से देखिए एमसी तो नीचे भी आ सकता है, एमसी नीचे भी आ सकता है, लेकिन एसी आपका यहां रहेगा, ठीक है। और हो सकता है कि आपका एमसी भी यहां पर कर दें तो कोई बात नहीं है, लेकिन एमसी नीचे आ सकता है। तो इस जगह पर ये हो गया आपका एसी, तो एसी यहां पर क्या है, मिनिमम है, ठीक है। तो इस एक चीज ध्यान दीजिएगा, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में संतुलन कीमत वहीं पर होता है जहां पर आपका सब बराबर हो, एमसी बराबर एसी बराबर एमआर बराबर एआर, ठीक है। और वही आपका एआर जो है वो क्या है, पी है। तो ये हो गया आपका कीमत, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, न्यूनतम औसत लागत, यानी एसी यहाँ मिनिमम है, ये घट रहा था, ये इतना तक आया, इसके बाद बढ़ गया। थोड़ा सा डिटेल गया, डीप गया, इस बार यही खासियत लग रहा है। अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा ऑब्जेक्टिव में भी तो आपको सब्जेक्टिव थ्रोली पढ़ना होगा, और सब्जेक्टिव जब तक, जब तक थ्रोली नहीं पढ़िएगा तब तक आपका ऑब्जेक्टिव होने वाला नहीं है, इसलिए डीप स्टडी की जरूरत होगी।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या कह रहा है? पंद्रह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि कौन एक समष्टिगत आर्थिक एजेंट है इसमें से? तो वह एक उपभोक्ता तो ये व्यष्टि का है, एक उत्पादक भी व्यष्टि का है, एक दुकानदार भी व्यष्टि का है, यानी तीनों माइक्रो का है। ये बैंक जो होता है हम लोग पढ़ते हुए हैं समष्टि अर्थशास्त्र में, यानी पार्ट बी में, मैक्रो इकोनॉमिक्स में, तो इसलिए इसका आंसर होगा डी। आइए क्वेश्चन नंबर सोलह में, क्वेश्चन नंबर सोलह में क्या कह रहा है? निम्नलिखित में किस पुस्तक के लेखक जे एम केन्स है? तो पहले जान लीजिए वेल्थ ऑफ नेशन का, का कौन है? Adam Smith. Wealth of nation किसका लिखा हुआ है? एडम स्मिथ का। ये आगे के एग्जाम में भी काम देगा, इसलिए मैं डिटेल से बात कर रहा हूं। इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र किसने लिखा? तो ये कौटिल्य लिखा। कौन लिखा है? कौटिल्य लिखा है। प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स क्या कौन लिखा है? मार्शल लिखा है। कौन लिखा है? मार्शल। प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स कौन लिखा है? मार्शल। और the general theory of employment interest and money ये केन्स लिखा है। ठीक है, इसलिए इसका आंसर ये होगा। पूरा डिटेल में जाना है। और कब लिखा है? 1936 में ये हुआ। एडम स्मिथ ने वेल्थ ऑफ नेशन कब लिखा था? 1776 में। ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स मार्शल कब लिखा था? ये शायद 1890 में। और कौटिल्य तो ये बहुत पुराना है, इसका डेट पता नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखिए, कह रहा है कि किस चर का संबंध समय के एक निश्चित बिंदु से, तो एक निश्चित समय बिंदु पर जिसको मापा जाए वो स्टॉक कहलाता है, और जो एक समय अवधि में मापा जाए वो प्रवाह। ठीक है, निश्चित बिंदु के जगह अगर आता समय अवधि तो उसके लिए प्रवाह होता, लेकिन निश्चित समय बिंदु है तो उसके लिए क्या होगा? स्टॉक। ठीक है, स्टॉक चर और प्रवाह चर एक क्वेश्चन था, उसमें बताए थे आप लोग। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, इसमें कह रहा है कि जीडीपी की गणना की किस विधि में अंतिम वस्तुओं के मौद्रिक मूल्य को शामिल किया जाता है? अंतिम वस्तु, तो ये उत्पादन विधि में होता है। ठीक है, अंतिम वस्तु का मूल्य किसमें शामिल किया जाता है? उत्पादन विधि में, प्रोडक्ट मेथड में। इसको वैल्यू एडेड मेथड भी कहा जाता है। जबकि आय विधि में क्या होता है? उत्पादन के साधन को जो मिलता है, यानी फैक्टर कॉस्ट पर, जिसमें कि rent plus wage plus interest plus profit, ये जोड़ते हैं आय विधि में। ठीक है, व्यय विधि में तो खर्चा, निजी अंतिम उपभोग व्यय, सार्वजनिक उपभोग व्यय, ये सब आता है, यानी कि जो खर्च होता है। उत्पाद विधि में ही हम वस्तु के अंतिम मूल्य को जोड़ते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अठारह एक बार फिर से देख लीजिएगा।
ध्यान रखिएगा क्योंकि इसको अलग से घुमा के पूछ सकता है। यहाँ जो दिया है अंतिम वस्तुओं के मौद्रिक मूल्य, तो अंतिम वस्तु का मूल्य किसमें जोड़ते हैं? उत्पादन विधि में ही। जब जीडीपी एमपी निकालते हैं तो एमपी में क्या करते हैं? मार्केट मूल्य जोड़ते हैं, यानी अंतिम वस्तुओं का मौद्रिक मूल्य जोड़ते हैं। और आय विधि में तो ये सब करते हैं, रेंट, वेज, इंटरेस्ट, प्रॉफिट, ये सब जोड़ते हैं। ठीक है, व्यय विधि में खर्च को जोड़ते हैं। ये ध्यान देना है आपको। एक चीज यहाँ फंसाने का भी काम किया, इनमें से सभी भी दे दिया है, बहुत सारे विद्यार्थी इनमें से सभी मारा होगा। क्वेश्चन नंबर 19 में वस्तु विनिमय प्रणाली के एक दोष निम्न में कौन है? तो ये दोष ही है, ये भी दोष ही है, ये भी दोष ही है, यानी इनमें से सभी। अगर ये क्वेश्चन आता वस्तु विनिमय प्रणाली के दोष को क्या क्या है सब्जेक्टिव में, तो यही तीनों पॉइंट देते, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 20 में देखिए, कहता है व्यवसायिक बैंक का एक कार्य निम्नलिखित में कौन सा नहीं है? भाई ये व्यवसायिक बैंक का कार्य है, ये भी व्यवसायिक बैंक का कार्य है और ये भी व्यवसायिक बैंक का कार्य है। केवल ये व्यवसायिक बैंक का कार्य नहीं है, ये केंद्रीय बैंक का कार्य है, यानी भारत का जो आरबीआई है उसका ये कार्य है, ठीक है, इसलिए इसका आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 21 को देखिए, कहता है यदि केंद्रीय बैंक वैधानिक तरलता अनुपात, वैधानिक तरलता अनुपात यानी एसएलआर को बढ़ा दे तो व्यवसायिक बैंक को ऋण देने की क्षमता क्या होगी? तो भाई बैंक रेट हो, ठीक है ना, बैंक रेट हो या सीआरआर हो या एसएलआर हो, ये तीनों में वृद्धि होगा, समझ गए, तो वाणिज्य बैंक की साख यानी ऋण देने की क्षमता कम होगी। बात समझे? तो यहाँ पर तो खाली एसएलआर है, तो एसएलआर बढ़ेगा तो बैंक द्वारा ऋण देने की क्षमता कम हो जाएगी। यहाँ तक कि अगर एसएलआर के जगह ये भी दे देता, ये भी दे देता तो भी आपका कम होगा। लेकिन यही तीनों को वृद्धि के जगह क्या कर दे, कम कर दे, यानी बैंक रेट सीआरआर एसएलआर में कमी कर दिया जाए तो फिर वाणिज्य बैंक द्वारा ऋण देने की क्षमता क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ठीक है, तो ऐसा घुमा के आगे के एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए अब इस तरह से समझना होगा। केवल एक क्वेश्चन पर चलिएगा कि एसएलआर में ये हुआ तो वाणिज्य बैंक द्वारा ऋण पर क्या प्रभाव पड़ेगा, काम नहीं चलेगा। इस बार एसएलआर पूछा तो फिर बैंक रेट पूछ सकता है, फिर सीआरआर पूछ सकता है, कभी बढ़ा देना कभी घटा देना, इसलिए थोड़ा सा समझ करके काम आपको करना होगा। क्वेश्चन नंबर 22 को देखिए, कहता है ब्याज दर में वृद्धि होने से मुद्रा की किस मांग में कमी होती है?
देखो लेन देन जो होता है ना वो ब्याज पर निर्भर नहीं करता, वो आय पर। आपकी आय बढ़ेगी तो लेन देन भी ज़्यादा करेंगे, आय घटेगी तो लेन देन कम होगा। आकस्मिक जो आपातकाल के लिए उसमें भी आय पर होता है, ज़्यादा आय रहता है तो हम ज़्यादा अपना फ्यूचर के लिए रख लेते हैं। लेकिन ये जो सट्टेबाजी है वो ब्याज दर पर निर्भर करेगा। ब्याज बढ़ेगा तो सट्टेबाजी के लिए हम मुद्रा की मांग कम करेंगे, ब्याज घटेगा तो फिर सट्टेबाजी के लिए मुद्रा की मांग ज़्यादा करेंगे। तो यहाँ पर है ब्याज दर में वृद्धि होने से किसके मांग में कमी आएगी, तो सट्टेबाजी के लिए मुद्रा की मांग में कमी आएगी। बात समझे? यहीं पर अगर रहता ब्याज दर में कमी तो क्या करते हम, बैंक से लोन भी लेकर के सट्टेबाजी वाला काम करते। सट्टेबाजी वाला कहने मतलब है कि जो मार्केट में बॉन्ड वगैरह मिलता है उसको हम खरीदते, क्योंकि बैंक को कम ब्याज देना पड़ेगा, उसी से हम बॉन्ड खरीद लेंगे। अब बॉन्ड से हमको फिर रिटर्न्स ज़्यादा मिल जाएगा और उसी से हम बैंक को ब्याज चुका देंगे, अपना भी कुछ बच जाएगा, फायदा हो जाएगा। इसलिए इसका आंसर होगा डी। तो ये आपका ब्याज दर पर निर्भर करता है, बाकी ये सब जो है आपका आय पर निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर तेईस में देखते हैं, कहता है तेईस में उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति किस फलन की ढाल को मापती है। तो उपभोग है लिखा हुआ, स्पष्ट है, उपभोग लिखा हुआ तो इस उपभोग फलन ही होगा, ठीक है, इसलिए इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। उपभोग फलन C equal to function of Y. उपभोग किस पर डिपेंड करता है, आय पर डिपेंड करता है। आय बढ़ेगा तो उपभोग भी बढ़ेगा, आय घटेगा तो उपभोग भी घटेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखा जाए, कहता है यदि किसी अर्थव्यवस्था में गुणक का मान चार हो तो बचत की सीमांत प्रवृत्ति क्या है। यहाँ तो बहुत सारा किया हुआ है, फिर से एक बार देख लीजिए। इस जगह फ्रेश जगह है, हम यहाँ पर बना देते हैं। के आपका दिया हुआ है मल्टीप्लायर, यानी के का वैल्यू दिया हुआ है चार, पूछ रहा है आपको क्या, एमपीएस। क्या पूछ रहा है, MPS, marginal propensity to save. इसको हम शॉर्ट में क्या लिखेंगे, एमपीएस, ठीक है। तो एमपीएस पूछ रहा है, तो एमपीएस का फॉर्मूला क्या होता है, ये तो वन माइनस एमपीसी होता है, तो उससे हमको तो काम नहीं करना है, हमको देखना है के का फॉर्मूला होता है वन बाय एमपीएस। क्या होता है, वन बाय एमपीएस, और के का वैल्यू चार दिया हुआ है और यहाँ वन बाय एमपीएस हम लिख देंगे, ठीक है। अब इसको गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, फोर एमपीएस हो जाएगा, is equal to one, ठीक है। तो एमपीएस is equal to क्या हो जाएगा, वन बाय फोर, यानी कट के क्या होगा जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ये। और यहीं पर अगर एमपीएस के जगह आपको दिया रहता एमपीसी, क्या दिया रहता, एमपीसी दिया रहता, तो आप ऐसे बनाते इस ढंग से, के बराबर one by one minus MPC, फिर के के जगह फोर डाल देते, अभी ठाक सॉल्व करते तो इसका आ जाता आंसर आपका जीरो पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। <clears throat> थोड़ा सा आवाज भर रहा है, <clears throat> आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस को देखिए, करा उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति में वृद्धि समग्र मांग को किस प्रकार प्रभावित करेगा? एक चीज तो समग्र मांग यानी इसको हम एडी कहते हैं, ठीक है। आ, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति, उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति है यानी ये एक तरह से एमपीसी है, ठीक है। तो एमपीसी कैसे निकालते हैं, एमपीसी या सी कैसे निकालते हैं? तो सी बराबर क्या होता है, एमपीसी गुना आई, ठीक है, ऐसे होता है। और एडी जो निकालना होता है वो क्या करते हैं, सी प्लस आई। तो अब बताओ कि जब एमपीसी बढ़ेगा तो स्वाभाविक है सी भी बढ़ेगा, और जब सी बढ़ेगा तो स्वाभाविक है एडी भी बढ़ेगा। तो मेरे कहने का मतलब है कि एडी जैसे सपोज ऐसे एडी है, ठीक है, अब एमपीसी बढ़ जाएगा तो एडी ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो एक तरह से ये हो जाएगा समग्र मांग दाहिनी और विवर्तित होगी, यानी इसका आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है सरकार के राजस्व आय का कौन स्रोत है? तो यही एक सरकार का राजस्व आय का स्रोत है। ये सब, ये सब क्या है, राजस्व आय का स्रोत नहीं है, ये सब पूंजीगत आय का स्रोत है। ये तीनों क्या है, पूंजीगत आय का स्रोत है। और ये क्या है, राजस्व आय का स्रोत है। इसके अलावा अगर टैक्स रहता तो वो भी राजस्व आय का स्रोत होता है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर 27 में देखें क्या कर रहा है, किस प्रकार के बजट में सरकार का व्यय उसके आय से अधिक होता है? तो घाटे का बजट। घाटे का बजट में जो आय होगा, ठीक है ना, आय जो होगा वो कम होगा और व्यय ज्यादा होगा। संतुलित बजट होगा तो आय और व्यय बराबर होगा, समझ गए। अधिशेष बजट होगा तो आय ज्यादा होगा और व्यय कम होगा। आपसे आप देखो डेफिनेशन भी पूछ दे, संतुलित बजट क्या है, तो जिसमें आय और व्यय बराबर हो वह बजट, जिसमें आय और व्यय बराबर हो संतुलित बजट। घाटे का बजट क्या है, तो वह व्यय, वह बजट जिसमें आय व्यय से कम हो तो घाटे का बजट। अधिशेष बचत बजट यानी बचत का बजट भी कहते हैं, इंग्लिश में सरप्लस बजट कहते हैं इसको, तो वह बजट जिसमें आय व्यय से अधिक हो, ठीक है। तो ऐसे भी आपको डेफिनेशन भी पूछा जा सकता है, सब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है। इस बार अभी इससे क्वेश्चन बना दिया, अगले बार हो सकता है इससे बना दे, इससे बना दे, तो पूरा समझ कर रखिए, कोई भी क्वेश्चन पूछेगा जवाब दे दीजिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर 28 में कहता है भारत में निम्नलिखित में किस उत्पाद को जीएसटी से बाहर रखा गया है? तो एक ही पेट्रोलियम पदार्थ, समझ गए, डीजल हुआ, पेट्रोल हुआ ना, केरोसिन हुआ, गैस हुआ, ये सारे चीज को अभी जो है सो जीएसटी में रखा नहीं गया है, ठीक है। पेट्रोलियम पदार्थ को, तेल वगैरह जो ना, डीजल पेट्रोल वगैरह, इसको नहीं रखा गया, बाकी को रखा गया। इसी पर तो विवाद चल रहा है। सरकार को, राज्य सरकार और केंद्र सरकार को, दोनों को लगभग तीस-तीस परसेंट जो है सो रेवेन्यू टैक्स के रूप में, यानी साठ से पैंसठ परसेंट सरकार टैक्स लेती है जी इससे। और जीएसटी का मैक्सिमम लिमिट कितना, अट्ठाईस परसेंट। तो जहां साठ परसेंट हो रहा है टैक्स, वहां घट करके सीधे अट्ठाईस परसेंट पर पहुंच जाएंगे। तो अभी सौ रुपया का रेट है, तो ऐसे देखते देखते तीस रुपये का आसपास कम हो रहा है, इससे ज्यादा कम हो जाएगा, समझ गए। तो लेकिन ऐसा किया जाएगा तो राज्य सरकार को भी घाटा होगा, केंद्र सरकार को भी घाटा होगा। यहाँ चोर चोर मौसेरा भाई की बात हो गई, राज्य सरकार भी नहीं चाहते, केंद्र सरकार भी, राज्य सरकार केंद्र सरकार को दोष दे कि क्यों महंगा है, क्यों महंगा है, केंद्र सरकार राज्यों को कहे, ऐसे ही चलता रहेगा। अब क्वेश्चन नंबर उनतीस में आ गए। धीरे धीरे ऑब्जेक्टिव अब समाप्ति की ओर है। एक चीज आप लोग कीजिएगा जरूर, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, जो एग्जाम दे दिए हैं तो अपना स्कोर बताइएगा, और कुछ सुझाव होगा तो ज़रूर बताइएगा। लाइक से शेयर करना, कमेंट करना, ये सब तो ज़रूरी है। और सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब कर देंगे, ठीक है। ये आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस में, सरकार के एक मुश्त कर लगाने से अर्थव्यवस्था के संतुलन आय पर क्या प्रभाव पड़ेगा? भाई टैक्स लगेगा तो क्या होगा आप बताइए, नहीं बता पाइएगा आप लोग, बिल्कुल नहीं बता पाइएगा। देखिए समझिए पहले, ये होता है एएस, ठीक है, जिसको इनकम भी कहते हैं। ये होता है एडी, ठीक है। तो जहां यहां पर एडी और एएस बराबर है तो अर्थव्यवस्था में यही आय और रोजगार का स्तर होगा, आय रोजगार का यही स्तर होगा, समझ गए, या उत्पादन का। ये एक्स एक्सिस, यानी इसको मान लीजिए एन, तो ये एन लेवल है। अब टैक्स लगा दिया जाए तो डिमांड भी जो करने वाला है, अगर उस पर इनकम टैक्स ज्यादा लग जाएगा तो डिमांड कम हो जाएगा। या जो चीजें बन रहा है, जो प्रोडक्शन हो रहा है, ये देश में कुल उत्पादन को दर्शाता है, ये देश में होने वाले कुल मांग को दर्शाता है। तो टैक्स लगेगा, इनकम टैक्स वगैरह लगेगा, चूंकि एक मुफ्त कर की बात कर रहा है, यानी हर तरह का टैक्स बढ़ रहा है। तो जब इनकम टैक्स वगैरह लगेगा तो एडी में कमी आएगा, क्योंकि इसमें क्या आता है सी प्लस आई, तो लोग कंजप्शन कम कर देगा, उससे इन्वेस्टमेंट भी कम होगा, नहीं तो नीचे आ जाएगा ना। और एक चीज ये कह रहा है, एस जो दिखा रहा है क्या सप्लाई को दिखा रहा है, प्रोडक्शन को दिखा दिखा रहा है, तो जीएसटी भी एक टैक्स है, तो जीएसटी लगेगा, तो जीएसटी लगेगा तो कॉस्टिंग बढ़ेगा, या किसी भी प्रकार का जो उत्पाद कर वगैरह हो वो लगेगा तो क्या होगा, कॉस्ट बढ़ जाएगा, कॉस्ट बढ़ जाएगा तो वो भी उत्पादन कम कर देगा। तो जो यहाँ पर हमारा संतुलन बिंदु है, ये जो लेवल है, तो ये हो सकता है डिमांड भी कम हो जाए, ठीक है ना, डिमांड नीचे आ जाएगा, एडी कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, ठीक है, और ये एएस यहाँ आ जाएगा, यानी कि ये लेवल आपका घट जाएगा। तो एक तरह से आय, रोजगार, उत्पादन सब में कमी आएगी, इसलिए संतुलन आय में क्या होगा, कमी होगा, ये आंसर होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर तीस में। क्वेश्चन नंबर तीस को देखिए, ठीक है, यहाँ इंग्लिश है, डायरेक्ट आते हैं हिंदी में। क्वेश्चन नंबर तीस कहता भारत में विदेशी मुद्रा के प्रवाह का कारण, तो ये भी एक कारण है, ये भी कारण है, ये भी कारण है, ये तो इनमें से सभी हो जाएगा, इसमें क्या बात करें ज्यादा। वस्तुओं का लेन देन हम दूसरे देश से करेंगे या निर्यात ही करेंगे वस्तु सेवा का, तो बाहर से पैसा आएगा। हम विदेश में निवेश करेंगे या वो करेगा तो पैसा आना जाना तो बना रहेगा ना। गिफ्ट लेन देन करेंगे दूसरे देश से तो इससे भी होगा, इसलिए इसका आंसर इनमें सभी होगा। देखिए भाई, वीडियो आधा घंटा से ऊपर हो गया, इसलिए सब्जेक्टिव बनाएंगे तो एक घंटा से भी ऊपर हो जाएगा, उसमें तो एक घंटा लगभग लगेगा, इसलिए सब्जेक्टिव नेक्स्ट वीडियो में रखते हैं, इसमें ऑब्जेक्टिव ही केवल रखते हैं। आप लोग आ, कैसा लगा वीडियो इस पर राय दीजिएगा, ठीक है, लाइक ज़रूर कर दीजिए, कमेंट करने में मेहनत लगेगा, लाइक में मेहनत नहीं लगेगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम पूरा सब्जेक्टिव पर बात करेंगे, ठीक है, सब्जेक्टिव पे बात करेंगे। तो तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।